Hello my dear students, welcome back to the class. मैं आपकी Accountancy एजुकेटर अंबिका सिंह आपका स्वागत करती हूँ Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पर। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ मिलता है आपको free and quality education. Courses आपको मिल जाएंगे इंग्लिश मीडियम में क्लास केजी से लेके क्लास 12 तक। इसके साथ साथ आपको हिंदी मीडियम कोर्सेज भी मिल जाएंगे क्लास सिक्स से लेके क्लास 12 तक। We provided courses for both CBSE board and other state board also like Bihar, Rajasthan, UP, MP, Delhi board. हम प्रोवाइड करते हैं full organise course plus practice question. E books या E-Notes का बेनिफिट लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाकर जरूर, आप वहां जाकर जरूर चेक करिए। सो my dear student, चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। हम पढ़ रहे हैं Chapter नंबर 2, जिसका एक्सप्लेनेशन कॉन्सेप्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं। उसके साथ साथ हमने कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी सॉल्व किए थे। I hope आपको प्रैक्टिस हुई होगी, आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद कि कितना Chapter आपको समझ में आया है, राइट। तो आज मैं एक नई क्लास लेकर आई हूँ, एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, या आप कह सकते हो एक नए क्वेश्चन के साथ। आज जो क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे वो है हमारे most important question of second Chapter. ठीक है, सेकंड Chapter के हमने एमसीक्यूज कर लिए थे, पर अब यहाँ पे हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये जो क्वेश्चन मैं लेकर आई हूँ आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से लेकर आई हूँ, राइट। तो क्वेश्चन आपको इन्हीं टॉपिक के आसपास देखने को मिलेंगे। जरूरी नहीं है ऐसा का ऐसा क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल जाए, लेकिन जो जिस टॉपिक से मैं क्वेश्चन लाई हूँ उसी टॉपिक से आपको क्या होगा, क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे, राइट। तो जो भी टॉपिक है इंपॉर्टेंट है, आपको स्किप नहीं करना है उन टॉपिक्स को, अच्छे से क्या कर लेना है, मस्त तरीके से उनको रीड करना है और उनको समझना है, उनको अंडरस्टैंडिंग में अपने लेकर आना है। ठीक है, समझ आ गया। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास को, that is most important question discuss करेंगे। तो जल्दी से क्लास को क्या कर दो, सबसे पहले लाइक कर दो, शेयर कर दो, सो that मैं क्वेश्चन कराना स्टार्ट कराऊं। ठीक है, कर दिया, लाइक कर दिया, सबने शेयर कर दिया, पक्का स्टार्ट कराऊं फर्स्ट क्वेश्चन। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं first question, that is in a business purchase refers to the. बताइए, किसी भी बिजनेस में यदि आप बोल रहे हो कि परचेज हुआ है, किसी बिजनेस ने परचेज किया है, तो उसको आप क्या कहोगे? आपको चार ऑप्शन दिए, आपको बताना है कि क्या करेक्ट लग रहा है आपको। बताइए, ऑप्शन दिए आपको purchase of an article to be used in office, फिर दिया है purchase of goods for resale, purchase of an asset to be used in factory, या फिर ऑल ऑफ द अबव। क्या लग रहा है आपको, परचेज आप किसको बोलोगे? देखिए, आपने ऑफिस के लिए कोई आर्टिकल परचेज किया है, इसका मतलब आप उसको ऑफिस में यूज करने वाले हो, उसकी आप रीसेलिंग तो करोगे नहीं, है ना। और परचेज हम क्यों करते हैं, रीसेल करने के लिए करते हैं, तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं। फिर सेकंड क्या है, purchase of good for resale, ये हो सकता है। फिर थर्ड क्या लिखा है, purchase of an asset to be use in factory. Factory में आप कोई असेट यूज करोगे तो वो बेचोगे नहीं, तो ये भी नहीं होगा।
तो आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा B, that is purchase of goods for resale. Resale करने के लिए आपने जो भी गुड्स खरीदा है उसको आप क्या बोलते हो, परचेज बोलते हो। करेक्ट है, समझ में आ गया आपका ये जो कॉन्सेप्ट है ये इंपॉर्टेंट है। परचेज गुड्स, इन ये क्या होता है, स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसमें अच्छे से क्लियरिटी रखनी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है which of the following is capital expenditure. आपको बताना है इनमें से कौन सा आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर लग रहा है। देखो my dear students, ये जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, इससे क्वेश्चन आता है, राइट। इंपॉर्टेंट आपका ये टॉपिक रहेगा, इससे क्वेश्चन आता है, आपको कंफ्यूज कर, कंफ्यूज करके भी आपसे कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो जो भी इनमें डिफरेंस है, इनका जो मीनिंग है ना, उसको बिल्कुल क्लियर रखना कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है, रेवेन्यू रिसिप्ट क्या है, कैपिटल रिसिप्ट क्या है, आपको हर चीज़ क्लियर होनी चाहिए। और मैंने आपकी क्लासेस में हर चीज़ क्लियरली बताई है, तो पहले आपने यदि क्लास नहीं देखी तो वहाँ पहले क्लास देखो, अदरवाइज यहाँ आपसे क्वेश्चन नहीं बनने वाले, राइट। तो यदि क्लास देखी है तो फिर बताओ इसका सही आंसर क्या होगा। Wages, wages paid for building construction, repair expense of building या फिर एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस। बताइए कौन सा आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर लग रहा है। यदि आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं पता या आपको कंफ्यूजन है तो मैं आपको दोबारा बता देती हूँ। कैपिटल एक्सपेंडिचर बेसिकली वो एक्सपेंडिचर या आप कह सकते हो वो खर्चे आपके होते हैं जिसका बेनिफिट आपको लंबे समय के लिए मिलता है, है ना। वो खर्चा जो आपने लंबे समय के लिए किया, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने कोई बिल्डिंग खरीदी, आपने खर्चा कर दिया, बिल्डिंग खरीद ली मान लो पचास लाख की, राइट, पचास लाख की बिल्डिंग खरीदी, पचास लाख का खर्चा कर दिया, लेकिन उस बिल्डिंग का बेनिफिट आपको चार पाँच दिन के लिए नहीं मिलेगा, सालों तक मिलेगा, दस बीस तीस साल तक वो बिल्डिंग से आपको बेनिफिट मिलेगा। तो ये क्या है, आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर है जिसका जो बेनिफिट है आपको लंबे समय के लिए मिलता है। अब आपको करेक्ट आंसर बताना है, बताइए कौन सा एक्सपेंडिचर रहेगा, wages, wages paid for building construction, repair या फिर एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस। तो my dear students का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा wages for, wages paid for building construction. मतलब जब आप बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करा रहे थे उस टाइम आपने जो वेजेस पे किए थे वो क्या कहलाएंगे आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर। देखो वेजेस आपने नॉर्मली पे किए तो ये तो आपका रोज का काम है, है ना, ये तो आप डेली इसका जो बेनिफिट होगा ये आपको एक साल से कम का ही मिलेगा, तो ये तो होगा नहीं। Repair expense of building, building में आप डेली बेसिस पे कुछ कुछ रिपेयर कराते रहते हो। एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस तो आपके डिफर्ड में आते हैं, डिफर्ड डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो आपके हैं वो एडवर्टाइजमेंट कहलाते हैं। फिर आपका जो ऑप्शन करेक्ट है that is wages for wages paid for building construction. Building का आपका कंस्ट्रक्शन चल रहा है, इसका मतलब आप क्या कर रहे हो, कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रहे हो, और उसमें यदि आप वेजेस पे कर रहे हो तो कहीं ना कहीं वो कहाँ ऐड होगा, टोटल बिल्डिंग के अमाउंट में ऐड होगा, ठीक है, क्योंकि बिल्डिंग अभी कंस्ट्रक्ट हो ही रही है, अभी आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर लंबे समय के लिए जो है वो चल ही रहा है, तो उसके टाइम पे जो आप वेजेस पे करोगे वो आपके इसके अंदर आ जाएंगे। क्लियर हुआ? इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इससे क्वेश्चन काफी आते हैं तो इसे मिस नहीं करोगे, समझ आया? नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें, चलिए अब देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है।
Which of the following is revenue expenditure? चलो कैपिटल एक्सपेंडिचर तो लास्ट क्वेश्चन में डिस्कस कर लिया, अब आप मुझे बताइए रेवेन्यू एक्सपेंडिचर इनमें से कौन सा है। मैं पढ़ा चुकी हूँ ऑलरेडी, यदि नहीं पता या भूल गए हो या कंफ्यूज हो तो एक बार और बता देती हूँ कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का मतलब वो खर्चे जिसका बेनिफिट आपको एक साल के अंदर अंदर ही मिलता है, एक साल से ज़्यादा नहीं मिलता, वो खर्चे आपके रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहलाते हैं। अब बताओ इनमें से सही ऑप्शन क्या है? Repair expense, building construction expense, expense on purchase of machinery या फिर परचेज ऑफ इन्वेस्टमेंट। बताइए। देखिए बिल्डिंग आप बनवा रहे हैं, बिल्डिंग आप कंस्ट्रक्ट करवा रहे हैं, मतलब आप लंबे समय के लिए कर रहे हो और उसके दौरान यदि कोई एक्सपेंस हो रहे हैं तो वो तो आपके कैपिटल के हो गए, कैपिटल एक्सपेंडिचर हो गए। फिर यदि आप कोई मशीनरी परचेस कर रहे हो, मतलब वही लंबे समय के लिए वो मशीन रहेगी, लंबे समय की वो मशीन रहेगी, यदि उस पर कोई एक्सपेंस आ रहे हैं तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाएंगे। इन्वेस्टमेंट खरीद रहे हो, लंबे समय के लिए खरीद रहे हो, भाई लंबा आप उसमें पैसा लगा रहे हो तो उसमें जो भी आपके खर्चे आएंगे, जो भी होगा वो आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर। बचा क्या? सिर्फ एक रिपेयर एक्सपेंसेस। जो भी आप रिपेयर कराते हो भाई ये तो आप डेली बेसिस के लिए करा रहे हो, ये तो आपकी डेली बेसिस की एक्टिविटी है, ऐसा नहीं है कि लंबे टाइम का खर्चा हो गया, रिपेयर आपके बार बार होते रहते हैं। तो ये आपका जो होगा वो क्या होगा? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, क्योंकि इसका बेनिफिट आपको बहुत ज़्यादा लंबे टाइम के लिए नहीं मिलेगा, थोड़े टाइम के लिए मिलेगा। रिपेयर कराया चार पाँच महीने सही चीज़ रहेगी, फिर दोबारा रिपेयर कराना पड़ेगा। ठीक है, क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, that is question number four. चलिए क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहा है clarify the following into asset, liability, expense या फिर रेवेन्यू। आपको कुछ चीज़ें दे के रखी हैं, राइट, कुछ पर्टिकुलर आइटम आपको दे के रखे हैं, आपको क्या करना है, बताना है कि इनमें से असेट कौन सा है, इनमें से लाइबिलिटी कौन सी है, आपका एक्सपेंस कौन सा है और इनमें से आपका रेवेन्यू कौन सा है। चार कैटेगरी में आपको इन सभी आइटम्स को डिवाइड करना है। ठीक है, अब जल्दी से सोचो क्या है। देखो सबसे पहला है सेल, आप सेल कर रहे हो तो ये चारों में से आप कौन सा होगा ये आप मुझे बताइए। तो चलिए इसे हम अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। यदि हम सबसे पहले असेट की कैटेगरी में लें, मतलब असेट इनमें से कौन-कौन से हैं, तो यहाँ पे हमें दो असेट दिख रहे हैं, that is bank balance. Bank balance क्या है भाई, बैंक में पैसा है तो ये तो असेट ही होता है, ये तो आपको बेनिफिट देगा। बेनिफिट, बेनिफिट के लिए क्या है, आपने बैंक में पैसा रख के रखा हुआ है तो ये आपका असेट है। फिर आपका जो डेटर्स है, डेटर्स मतलब कभी ना कभी इनसे आपको पैसा मिलने वाला है, फ्यूचर में आपसे, फ्यूचर में इन लोगों से आपको पैसा मिलेगा, तो पैसा मिलेगा it means ये क्या है, एक असेट है कि भाई अभी नहीं मिला it's okay, but future में तो आपको पैसा मिलेगा, तो ये आपका असेट है। ठीक है, ये दो चीजें आपकी असेट हो गई। अब देखते हैं नेक्स्ट कैटेगरी, लाइबिलिटी। लाइबिलिटी मतलब एक तरीके का बर्डन जो आपको फ्यूचर में क्या करना है, पे करना है। तो क्या हो गया आपका बैंक ओवरड्राफ्ट, वही मैंने बताया था आपको, पहले भी क्लासेस में कि बैंक ओवरड्राफ्ट क्या होता है, जो भी अमाउंट आपने बैंक से एक्स्ट्रा विड्रॉ कर लिया है, राइट, मतलब आपके अकाउंट में उतने पैसे थे नहीं लेकिन आपने एक्स्ट्रा विड्रॉ कर लिया है, तो एक तरीके से क्या हो गई आपकी लाइबिलिटी हो गई, भाई पे करना पड़ेगा, बैंक बोलेगा कि भाई जो एक्स्ट्रा पैसा दिया है वो वापस करो, तो ये क्या है, एक लाइबिलिटी है। उसके साथ साथ जो आपके क्या है क्रेडिटर्स हैं, क्रेडिटर्स मतलब जिनसे आपने उधार पे कुछ सामान लिया है, फ्यूचर में वो बोलेंगे कि भाई पैसा दो, तो फ्यूचर में आपको पैसा देना है, तो ये भी आपकी क्या है, एक लाइबिलिटी है। उसके बाद अगली कैटेगरी है हमारी एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस मतलब हमारे खर्चे, एक्सपेंसेस मतलब हमारे खर्चे, तो इनमें से खर्चे कौन-कौन से हैं, सैलरी टू मैनेजर, भाई मैनेजर की सैलरी देनी है, ये तो हमारा खर्चा है। फिर है discount to debtor. Discount to debtor का क्या मतलब हुआ कि जो हमारे डेटर्स थे, है ना, हमारे जो डेटर्स थे मतलब जिनसे हमें पैसा लेना था, राइट। फॉर एग्जाम्पल हमारे डेटर्स थे पचास हजार के, इनसे हमें पचास हजार रुपये लेना था, लेकिन हमने इन्हें क्या दे दिया है, डिस्काउंट दे दिया है। सपोज ये पैसा दे नहीं रहे थे या कह रहे थे कि यार सेटलमेंट कर लो, पचास की जगह पैंतालीस ले लो, तो हमने क्या किया, इन, इनसे कहा कि ठीक है भाई पैंतालीस ही दे दो, जो पाँच हज़ार है उस, उसका हम आपको डिस्काउंट दे दे रहे हैं। तो हमने क्या किया, इनको डिस्काउंट दे दिया, पचास, पचास के अलावा अब हमें कितने मिल रहे हैं, पैंतालीस हज़ार ही मिल रहे हैं। तो ये जो पाँच हज़ार है हमने डिस्काउंट दे दिया, तो ये क्या हो गया भाई, हमारा नुकसान हुआ ना, मिलने पचास थे, मिले पैंतालीस हज़ार है, तो एक तरीके से हमारा नुकसान हो गया है पाँच हज़ार का। तो इस नुकसान को भी हम क्या बोलेंगे, एक्सपेंस बोलेंगे, राइट। उसके बाद क्या है हमारा, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। भाई जो भी गुड्स आप सोल्ड कर रहे हो, जो भी आप सामान बेच रहे हो, उसको बेचने पे यदि आपकी कोई कॉस्ट आ रही है, या आप कह सकते हो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, मतलब जो आपने गुड्स सोल्ड किए हैं, जो गुड्स आपने बेचे हैं, उनकी जो कॉस्ट है, है ना। फॉर एग्जांपल मैंने ये पेन क्या किया, सेल किया, ये मैंने कितने में सेल किया, मान लो सौ रुपये में इसको मैंने सेल किया, लेकिन इसको बनाने की जो कॉस्ट थी वो अस्सी रुपये थी, तो ये अस्सी रुपये क्या है, मेरे एक्सपेंस है। समझ आ गया। तो जो भी गुड्स को आप सेल करते हो उसकी जो कॉस्ट आती है उसको आप बोलते हो आपके एक्सपेंसेस। क्लियर है, समझ आ गया। फिर हमारी अगली कैटेगरी है रिवेन्यू। तो रिवेन्यू हमारा एक ही है, दैट इज हमारी सेल। सेल मतलब जब आप प्रोडक्ट्स को या जो भी आप मैन्युफैक्चर कर रहे हो उसको जब आप बेचोगे तो क्या होगा, आपको रिवेन्यू होगा। तो जो सेल होती है हमारी वो होती है रेवेन्यू नेचर की। क्लियर है, समझ में आई ये सारी हमने कैसे कैसे कैटेगराइजेशन किया, क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़े उससे पहले आपको वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है और शेयर करना है, क्योंकि हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं क्या हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो लाइक और शेयर तो बनता है, तो चलिए जल्दी से कर दीजिए लाइक एंड शेयर।
आई होप आप लोगों ने कर दिया होगा। तो हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं। व्हाट आर इंटरनल लाइबिलिटीज। चलो ये आपको बताना है कि इंटरनल लाइबिलिटीज कौन सी होती हैं, इसे हम डिस्कस कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आपसे पूछ सकते हैं क्वेश्चन में या आपसे एग्जाम में, इंटरनल लाइबिलिटी क्या है, इंटरनल या फिर एक्सटर्नल लाइबिलिटी क्या है, लाइकवाइज आपसे एक्सप्लेनेशन पूछ सकते हैं। तो ये आपको स्किप नहीं करना है, आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है, राइट। आपसे पूछा है इंटरनल लाइबिलिटी, तो हम बता देंगे कि इंटरनल लाइबिलिटी क्या होती है। All amount which a business entity has to pay to the proprietor or owner are internal liabilities. समझ आया? आया आया होगा, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट नया नहीं है भाई, पहले भी पढ़ा है हमने। क्या होती है हमारी इंटरनल लाइबिलिटीज? वो, वो जितने भी अमाउंट्स हैं, ऑल अमाउंट, जितने भी अमाउंट है जो एक बिजनेस को क्या करने हैं, पे करने हैं अपने प्रोप्राइटर को या अपने ओनर को, क्योंकि यह प्रोप्राइटर या जो ओनर है ये कौन है, बिजनेस का ही पार्ट है, इंटरनल पार्ट है, बिजनेस का एक्सटर्नल नहीं है, बिजनेस का इंटरनल पार्ट है, राइट। तो इसको जो लाइबिलिटी, इसके मतलब ओनर को लेकर जो हमारी लाइबिलिटी रहती है उसको हम क्या बोलते हैं, इंटरनल लाइबिलिटी। क्लियर है, राइट। फिर क्या लिखा है, such as capital and accumulated profit. इसका जो बहुत बढ़िया सा एग्जाम्पल दिया है कि कैपिटल, जो भी कैपिटल ओनर ने बिजनेस में लगाई है वो बिजनेस के लिए एक लाइबिलिटी हो गई है कि भाई ओनर ने पैसा दिया है तो अब बिजनेस को क्या करना है, उस पैसे को भी वापस करना है, या फिर उस पैसे से जो प्रॉफिट होता है वो भी ओनर को देना है। ऐसा तो है नहीं प्रॉफिट होगा ओनर को देंगे नहीं, भाई ओनर ने तो कैपिटल लगाई है, उसने सारा पैसा लगाया है, तो एक तरीके से वो पैसा भी हमारे लिए लाइबिलिटी है, और उस पैसे से या उस कैपिटल से जो हमें प्रॉफिट होगा वो भी हमारे लिए लाइबिलिटी है, क्योंकि वो हमें ओनर को क्या करना है, देना है। प्रॉफिट का पार्ट हमें ओनर को भी देना होता है। क्लियर है? तो ये हमारी इंटरनल लाइबिलिटी है। क्यों? क्योंकि ओनर हमारे बिजनेस का पार्ट है, हमारा इंटरनल क्या कह सकते हो, ऑर्गेनाइजेशन का एक इंटरनल पार्ट कहलाता है। क्लियर हुआ? समझ आया कि इंटरनल लाइबिलिटी किसे कहते हैं, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं क्या कह रहा है। Distinguish between profit and loss, sorry profit and gain, not loss, profit and gain. देखो ये जो दो कॉन्सेप्ट है ना, बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या समझते हैं प्रॉफिट भी वही है और गेन भी वही है, लेकिन ऐसा नहीं है, इसमें डिफरेंस होता है और आपके माइंड में वो डिफरेंस क्लियर हो जाए इसलिए मैं आज का ये वाला क्वेश्चन लेकर आई हूँ। आपको पता लग जाए कि प्रॉफिट क्या होता है और गेन क्या है, दोनों अलग अलग है, राइट, सिमिलर नहीं है। तो अब आप बताइए, चलिए इसको डिस्कस कर लेते हैं प्रॉफिट क्या है और गेन क्या है। So profit is the excess of revenue over expenses during an accounting period. Profit तो आपको सबको ही पता है, बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ है कि आपने क्या किया है, रेवेन्यू ज़्यादा कमाया है और आपके जो खर्चे थे वो कम थे, तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा। मान लीजिए आपने खर्च किए थे बीस हज़ार है ना बिजनेस में और कमाए पचास हज़ार, तो वो जो एक्स्ट्रा तीस हज़ार है वो क्या है, आपका प्रॉफिट है। ये तो सिंपल है।
फिर लिखा है it is the result of business transaction which are of regular nature. ये क्या है आपका रेगुलर नेचर का है, ये आपका बेसिकली उन बिजनेस ट्रांजैक्शन से होता है। मतलब प्रॉफिट होता कैसे, तो प्रॉफिट आपका उन बिजनेस ट्रांजैक्शन से होता है जो आपके क्या है रेगुलर नेचर के हैं, मतलब आपका बिजनेस का काम ही वो है। जैसे कि यदि आप प्रोडक्शन कर रहे हो, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, तो आपका डेली का काम ही है मैन्युफैक्चर करना, प्रोडक्ट, प्रोडक्शन करना या फिर सेलिंग करना, ये आपका डेली का काम है। इसी पे आपको क्या हो रहा है, डेली पे प्रॉफिट भी हो रहा है, फिर आप साल भर का प्रॉफिट निकाल रहे हो। तो ये जो प्रॉफिट है ये आपको आपकी डेली जो आपकी ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, जो बिजनेस ट्रांजेक्शन है, उनकी वजह से यह प्रॉफिट आपको होता है। क्लियर है, सिंपल सा फंडा है प्रॉफिट का। फिर यहाँ पे लिखा है whereas gain arises from event और transaction which are incidental to business. अब गेन क्या होते हैं, गेन में और प्रॉफिट में जमीन आसमान का फर्क है। प्रॉफिट तो पता है, गेन मतलब जो क्या हो इंसिडेंटल हो, कभी कभी होने वाले, डेली नहीं। भाई प्रॉफिट तो ऐसा है हर साल निकालोगे, हर साल आपको प्रॉफिट होगा, हाँ, कभी कभार लॉस हो जाए वो अलग बात है, बट ज़्यादातर मेजोरिटी ऑफ द केसेस में आपको हर साल भले थोड़ा हो लेकिन प्रॉफिट ही होता है। हर बिजनेस को थोड़ा बहुत प्रॉफिट ही होता है, कई बिजनेस को ज़्यादा भी हो सकता है, राइट। तो बेसिकली यहाँ क्या कहा गया है कि जो गेन है आपके वो क्या है, इंसिडेंटल है, कभी कभार आपको ये हो जाते हैं किस्मत से, है ना। To business such as sale of a fixed asset या फिर विनिंग अ लॉटरी प्राइस, किस्मत वाली बात आ जाती है। गेन मतलब जैसे कि मान लो लॉटरी में आपको आपकी लॉटरी लग गई तो क्या हो भाई, किस्मत से ही होता है ना, कोई फिक्स तो होता नहीं कि आप हर बार ही लॉटरी जीतोगे, हर बार ही आपको लॉटरी पे प्राइज मिलेगा। तो गेन कभी कभार किस्मत से आपको हो जाता है। जैसे कि मान लीजिए बिजनेस ने क्या किया, अपना कोई फिक्स असेट बेचा, है ना, कभी कभार ही बेचता है, रोज तो फिक्स असेट बेचता नहीं है क्योंकि रोज का काम उसका ये नहीं है। तो जब वो क्या कर रहा है, फिक्स असेट बेच रहा है, तो उस पर कभी कभार उसको एकदम से क्या हो जाता है, कोई गेन हो गया, कोई प्रॉफिट हो गया, तो वो क्या है, वो जो प्रॉफिट है वो गेन कहलाएगा, क्योंकि ये कभी कभी है, इंसिडेंटल है, रोज का नहीं है। समझ आ गया, क्लियर है। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था जब मैं आपको ये कॉन्सेप्ट समझा रही थी। क्या एग्जाम्पल दिया था कि मान लो आप रास्ते से गुजर रहे हो और आपको रास्ते में पाँच सौ रुपये पड़े मिल जाएं, तो ये क्या हो जाएगा, ये पाँच सौ रुपये आपके गेन कहलाएंगे, क्योंकि रोज तो पाँच सौ रुपये पड़े मिलते नहीं है, है ना, रोज तो नहीं मिलते, लेकिन कभी कभार चार पाँच छः दस एक साल में ऐसा होता है कि कभी कभी हम गुजर रहे होते हैं रोड से और हमें पाँच सौ का नोट या कितना भी कुछ मनी आप कह सकते हो रोड पे पड़ी मिल जाती है, दस रुपये, बीस रुपये, सौ रुपये, कितने भी। तो ये आपके लिए गेन है क्योंकि ये किस्मत की बात है, ये कभी कभी किस्मत से हो जाता है, रोज़ नहीं होता, राइट। और रोज़ जो आपकी सैलरी है वो तो आपका प्रॉफिट है, है ना, रोज़ जो आपकी प्रॉफिट आ रही है वो आपका प्रॉफिट है। क्लियर है, समझ आ गया प्रॉफिट और गेन में डिफरेंस, कंफ्यूज नहीं होना। एग्जाम में आए तो बढ़िया से आंसर फ्रेम कर देना, और जो एग्जाम्पल मैंने दिया है ना वो भी दे सकते हो आप, राइट। चलो अब देखते हैं हम नेक्स्ट वाला क्वेश्चन।
सेवेंथ वाला that is distinguish between revenue expenditure and capital expenditure. बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, स्टूडेंट्स इसमें मोस्टली कंफ्यूज रहते हैं कि मैम ये रेवेन्यू एंड कैपिटल में डिफरेंस क्या है, इसका मीनिंग क्या है। तो ये क्वेश्चन मैं इसलिए ही लाई हूँ ताकि ये क्लियर हो जाए, है ना। प्रॉफिट एंड गेन में भी कंफ्यूज होते हो, रेवेन्यू और कैपिटल एक्सपेंडिचर में भी कंफ्यूज हो जाते हो, तो इसको मैं इसलिए लाई हूँ ताकि सारी कंफ्यूजन आज आपकी एक बार में ही क्या कर दूँ, मैं क्लियर कर दूँ, है ना। चलो देख लेते हैं दोनों में क्या डिफरेंस है। So if the benefit of expenditure is, uh, um, is exhausted within a year, क्या बोल रहा है ये कि यदि आपने कोई ऐसा एक्सपेंडिचर किया है जिसका बेनिफिट आपका क्या होने वाला है, एक साल तक ही मिलने वाला है, राइट, तो आप क्या बोलोगे, it is treated as revenue expenditure या फिर आपका एक्सपेंस। क्या कहना चाह रहा है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर? ये कहना चाह रहा है कि आपने क्या किया, कोई खर्चे किए जिसका बेनिफिट आपको एक साल के अंदर अंदर ही मिल रहा है, एक साल से ज़्यादा का नहीं मिल रहा, तो वो जो आपका बेनिफिट है जो एक साल के अंदर अंदर चल रहा है उसके लिए आपने जो खर्चे किए वो क्या कहलाएंगे, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, या फिर सिंपली आप उसे एक्सपेंस भी कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। तो वो क्या है, या तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है या फिर आपका एक्सपेंस है। क्लियर हुआ। फिर अगला क्या है हमारा, on the other hand if the benefit of an expenditure lasts for more than a year, it is treated as capital expenditure या फिर asset। मतलब कि यदि आपने कोई ऐसा खर्चा किया है, कोई ऐसा एक्सपेंडिचर किया है जिसका जो बेनिफिट है वो एक साल से ज़्यादा है, राइट, लगभग पाँच साल, चार साल, छः साल, कोई भी अमाउंट आप, कोई भी वैल्यू आप ले सकते हो कि यदि उसका बेनिफिट आपको क्या है एक साल से ज़्यादा के लिए मिल रहा है तो वो आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, असेट। असेट का बेनिफिट एक साल के लिए, आपने बिल्डिंग खरीदी, मशीन खरीदी, तो एक साल से ज़्यादा समय के लिए वो आपको बेनिफिट देगी, आपके साथ आपकी कंपनी में रहेगी, राइट। अब डिफरेंस क्लियर हुआ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर का, समझ में आया भाई। वो खर्चे जो एक साल से कम के लिए आप बेनिफिट दे रहे हैं रेवेन्यू है, या फिर वो खर्चे जो एक साल से ज़्यादा के लिए बेनिफिट दे रहे हैं वो क्या है, आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर है। एग्जाम्पल जैसे कि हमने यहाँ देखा, असेट खरीदा तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर हो गया। यदि मैं आपको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का एग्जांपल दूं तो जो आपने क्या किया, परचेज किया, जो गुड्स आपने लिया वो क्या किया आपने, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर किया, क्योंकि उस गुड जो आपने खरीदा या जो परचेज आपने किया इसका जल्दी से आप प्रोडक्ट बनाओगे और बेच दोगे, एक साल के अंदर अंदर वो चीज़ हो जाएगी, राइट। क्लियर हो गया। चलो अब इसमें कंफ्यूज नहीं होना। और ये आपका जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, capital receipt, revenue receipt, capital expenditure, revenue expenditure, इससे क्वेश्चन आते हैं, तो इसको स्किप मत करना, इसका मीनिंग और इसका डिफरेंस माइंड में बिल्कुल क्लियर रखना, राइट। चलो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं, distinguish between expense and expenditure. चलो इसमें भी कंफ्यूजन होती है कि एक्सपेंस क्या है, एक्सपेंडिचर क्या है। आपको एग्जाम में इस टाइप के कंफ्यूजिंग करने वाले क्वेश्चन भी बहुत पूछे जाएंगे। एक्सपेंस एक्सपेंडिचर आपको लग रहा है दोनों सेम है, पर दोनों सेम नहीं है, दोनों में डिफरेंस है। आइए आज इसके डिफरेंस को हम समझते हैं। तो क्या है, expense is the cost incurred in purchasing and selling the goods and services. तो वो सारे खर्चे जो आप क्यों कर, क्यों कर रहे हो, या तो प्रोड्यूसिंग करने के लिए क्या प्रोडक्ट्स को, या फिर सेल करने के लिए जो प्रोडक्ट्स अब बन चुके हैं उनको सेल करने के लिए, गुड्स या सर्विसेज की सेलिंग के लिए। समझ आया? तो वो क्या हो गए आपके खर्चे, नॉर्मल आपके एक्सपेंस हो गए। Does it include cost of goods sold या फिर amount paid for salary, rent, commission. ये नॉर्मल सी चीज़ है। नॉर्मल जो आपके खर्चे जैसे कि सैलरी देना, रेंट देना, कमीशन देना, ये सारी चीज़ें आप करते हो तो ये आपके खर्चे हैं। On the other hand, expenditure is a wider term which include expense also. यदि हम एक्सपेंडिचर की बात करें तो ये एक वाइडर टर्म है, इसके अंदर एक्सपेंस आता है, समझ रहे हो? इसके अंदर क्या एक्सपेंस है, मतलब एक्सपेंस इतनी सी चीज़ है और एक्सपेंडिचर इतनी बड़ी चीज़ है। एक्सपेंडिचर के अंदर ही एक्सपेंस आ जाएगा, है ना। मतलब एक्सपेंडिचर मतलब आपका टोटल आ जाएगा और एक्सपेंस मतलब एक ऐसा पार्ट जो कि आपके नॉर्मल आप क्या कर रहे हो, सेलिंग के लिए, परचेजिंग के लिए, प्रोडक्शन के लिए जो आप खर्चे कर रहे हो वो आपके एक्सपेंस हो गए। किस किस के लिए, सेलिंग, परचेजिंग या प्रोडक्शन, इन सब के लिए जो खर्चे कर रहे हो वो एक्सपेंस हो गए। फिर एक्सपेंडिचर क्या हो गए आपके, expenditure is a wider term, right? Expenditure is the amount st-, uh, spent for acquiring asset, good या फिर सर्विसेज। भाई यहाँ पर आप यदि कोई असेट को खरीदते हो, असेट की परचेजिंग करते हो तो वो आपका एक्सपेंडिचर कहलाएगा। वहीं यदि आप रॉ मटेरियल की परचेजिंग कर रहे हो तो वो क्या कहलाएगा, आपका एक्सपेंस। समझ आ गया? प्रोडक्शन करने के लिए जो खर्चे हो रहे हैं वो क्या हो रहे हैं, आपके एक्सपेंस हो रहे हैं। प्रोडक्शन के दौरान जो हो रहे हैं वो आपके एक्सपेंस हो रहे हैं। और उसके बियॉन्ड जैसे कि आपने असेट खरीद लिया या आपने गुड्स या कोई, अ, अदर सर्विसेज को लिया तो ये आपके एक्सपेंडिचर हो जाएंगे। क्लियर है? दोनों में डिफरेंस समझ आया, दोनों का मीनिंग समझ आया? ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़े। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, क्योंकि हम डिस्कस कर रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है? तो लाइक शेयर तो बनता है माय डियर स्टूडेंट्स। कर दिया सबने? मूव करें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ हम देख लेते हैं। Difference between asset and goods on the basis of any two points. मतलब आपको डिफरेंस बताना है असेट में और गुड्स में। ये भी कंफ्यूजन करने वाला पॉइंट हो जाता है। असेट भी लगभग सेम लग रहा होगा, गुड भी सेम लग रहा होगा, पर अगेन ऐसा नहीं है। Asset is different thing, good is different thing. वही डिफरेंस आपको बताना है, वो भी टू पॉइंट्स में।
ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो पॉइंट्स में बताना है, राइट। एग्जाम में इस टाइप के भी आपको डिफरेंस पूछे जा सकते हैं कि यार किसी भी दो पॉइंट पे, थ्री पॉइंट्स पे आपको डिफरेंशिएशन देना होता है। कई बार आपको बेसिक्स भी बता दिया जाता है कि इस बेसिस पे आपको देना है, है ना। यहाँ पे ऐसा कोई बेसिक्स तो नहीं दिया, लेकिन एग्जाम में बोल सकते हैं कि भाई ऑब्जेक्टिव के बेसिस पे बताओ या फिर इसके नेचर के बेसिस पे बताओ। लाइकवाइज आपसे बेसिस भी पूछा, मतलब वो लोग बता सकते हैं। तो आपको जितने भी डिफरेंस याद करने हैं वो बेसिस के हिसाब से ही याद करने हैं। क्लियर है? तो यहाँ पे हमें असेट का और गुड्स का डिफरेंस बताना है। दो अलग अलग पॉइंट्स में बढ़िया से बता देंगे। एग्जाम में भी ऐसे ही यदि दो पूछे तो अलग अलग पॉइंट्स में अच्छे से लिख के आना। अपनी आंसर की जो आप कह सकते हो जिस तरीके से लिखोगे वो आंसर की बढ़िया होनी चाहिए, राइट। आंसर को अच्छे से आपको फ्रेम करना है, फ्रेमिंग आंसर की बढ़िया होना चाहिए, राइट। चलो तो फर्स्ट आंसर, फर्स्ट जो पॉइंट है वो देख लेते हैं क्या कह रहा है। Goods are purchase for resale. Simple सी बात है भाई, हम बार बार ये पढ़ चुके हैं कि गुड्स क्यों क्या होते हैं, जो हम परचेस करते हैं रीसेल करने के लिए, भाई वापस से बेचने के लिए, राइट। फिर लिखा है whereas asset are held for continuous use in the business. बहुत ही सिंपल सा डिफरेंस था कि गुड्स को हम वापस से रीसेल करने के लिए परचेस करते हैं और जो असेट है उसको हम कंटिन्यूअसली बिजनेस में यूज़ करते हैं। भाई बिल्डिंग है, मशीनरी है, इसको ऐसा तो नहीं खरीदेंगे चार पाँच दिन बाद फिर बेच देंगे, नहीं, इसको हम कंटिन्यूअसली अपने बिजनेस में रखते हैं ताकि बिजनेस को क्या हो, बेनिफिट हो। समझ आ गया पहला डिफरेंस। फिर अगला है goods are always tangible. Goods जितने भी होते हैं वो हमेशा टेंजिबल होते हैं, मतलब they can be seen and touch, whereas asset may be both tangible and intangible. समझ आ गया? गुड्स जो भी हम ले रहे हैं, खरीद रहे हैं, जो भी परचेजिंग कर रहे हैं, वो सारी किस नेचर की होती है, टेंजिबल नेचर की। हम उसे देख सकते हैं, छू सकते हैं। जैसे कि आपने रॉ मटेरियल का परचेज किया तो रॉ मटेरियल आप देख सकते हो, लेकिन यदि हम बात करें असेट की तो वो टेंजिबल और इंटेंजिबल दोनों हो सकता है। इंटेंजिबल के एग्जाम्पल मैंने आपको बताए थे, जैसे कि गुडविल, ट्रेडमार्क या फिर आपका पेटेंट, राइट। याद आ गया? तीनों मैंने आपको समझाए थे एमसीक्यू वाले सेशन में, राइट। तो ये क्या है, हमारे इंटेंजिबल भी हो सकते हैं, टेंजिबल भी हो सकते हैं असेट, लेकिन जो गुड्स है वो हमेशा टेंजिबल होते हैं। यदि गुड्स आपके इंटेंजिबल हो जाएं तो फिर वो गुड्स नहीं कहलाते, वो क्या कहलाते हैं, वो कहलाते हैं सर्विसेज। क्लियर हुआ? क्योंकि गुड्स आपके टेंजिबल होते हैं और सर्विसेज आपके इंटेंजिबल होती है, राइट। क्लियर है ये डिफरेंस? चलो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। What is capital? अब आप मुझे बताएंगे कि कैपिटल क्या होती है। कैपिटल आपको पता ही है, वो अमाउंट जो प्रोप्राइटर क्या करता है, अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करता है, उसे ही कहते हैं हम कैपिटल। तो सिंपल सा आंसर लिखा हुआ है यहाँ, it refers to the amount invested by the proprietor in a business enterprise, है ना। समझ आ गया? वो अमाउंट जो एक प्रोप्राइटर या एक ओनर क्या कर रहा है, अपने बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहा है, उसे हम क्या बोलते हैं, कैपिटल बोलते हैं। यहाँ पे आपको एक क्या दी है, इक्वेशन दी है, या फिर यहाँ पे ये बताया है कि कैपिटल को आप कैसे एक्सप्रेस कर सकते हो। So capital is equals to asset minus external liabilities. समझ आया? ये एक इक्वेशन है, है ना, कि कैपिटल आपके असेट इज इक्वल्स टू, या आप कह सकते हो असेट माइनस एक्सटर्नल लायबिलिटी होता है, capital is equals to asset minus external liability. अब ये इक्वेशन आपको अभी इतनी समझ में नहीं आएगी क्योंकि हमारे जो आगे जो चैप्टर्स है एक, that is, uh, I think accounting equation, है ना, आगे हमारे एक चैप्टर आएगा अकाउंटिंग इक्वेशन, वहाँ पे हम ये सारी चीज़ों को समझेंगे कि कैसे ये चीज़ होती है, कैसे हमने एक्सप्रेस तो कर दिया लेकिन इसको हम वहाँ पे प्रूफ भी दे-, देखेंगे कि कैसे हम इसको प्रूफ कर सकते हैं कि भाई capital is equals to asset minus liability होता है। ठीक है, तो आपको आगे का चैप्टर का थोड़ा सा वेट करना है, आगे के चैप्टर्स में हम क्या करेंगे इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे, है ना। आने वाले जो हमारे क्लासेस रहेंगी, जो चैप्टर्स रहेंगे, वहाँ पे मैं आपको बताऊंगी अकाउंटिंग इक्वेशन बनाना, वहाँ पे आपको ये फॉर्मूला, ये जो लिखा हुआ है ये समझ में आ जाएगा। फिलहाल बस इतना समझ लो कि असेट इज इक्वल्स टू क्या होता है, असेट माइनस लायबिलिटी। क्लियर हुआ, समझ में आया? या फिर आप इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हो कि asset is equals to capital plus liability. ठीक है, इसको इस, इस फॉर्म में भी लिख सकते हो। एक ये इक्वेशन भी होती है, that is asset is equals to capital plus liability. तो ये इक्वेशन हम समझेंगे जब हम अकाउंटिंग इक्वेशन वाले चैप्टर पर आएंगे, तब आपको समझ में आ जाएगा। तो फिलहाल हमने आज क्या डिस्कस किए, चैप्टर नंबर 2 के हमने कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट डिस्कस किए। आई होप आप लोगों को समझ में आए होंगे, सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट थे जिन्हें आपको स्किप नहीं करना है। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक से ली गई थी। अब हम मिलेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में कुछ और नए कॉन्सेप्ट के साथ या फिर नए क्वेश्चन के साथ। तो आपको जुड़ना है यहीं डेली क्लासेस में Magnet Brains पर, जहां मिलता है आपको free and quality education. Courses आपको मिल जाते हैं इंग्लिश मीडियम में क्लास केजी से लेके क्लास 12 तक, हिंदी मीडियम कोर्सेज भी आपको मिलते हैं क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक। We provide courses for both CBSE board also and for other state board also like Bihar, Delhi, UP, MP, Rajasthan board. इसके साथ साथ वैदिक मैथ्स या स्पोकन इंग्लिश के कोर्सेज भी आपको फ्रीली अवेलेबल हैं। यदि क्रैश कोर्स देखना है तो रिवीजन के लिए आपको वो भी मिलेगा। E-Notes या फिर E-book की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां जाकर इसे चेक कर सकते हैं। हमारे कोर्सेज आप हमारे यूट्यूब चैनल से देख सकते हैं, मोबाइल एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली हमारी वेबसाइट पर जाकर आप हमारे कोर्सेज देख सकते हैं। अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी हमें फॉलो करें। वीडियो इंटरेस्टिंग लगा हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till that take care and keep learning.